Hello friends, welcome to Adwika's mom kitchen. Friends, आज मैं फिर एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। तो आज की रेसिपी है besan ka halwa. फ्रेंड्स, besan ka halwa तो आप सब बनाते होंगे, लेकिन एक बार आप ऐसे बनाएं। लोग अक्सर besan ka halwa बनाते हैं तो उसमें गांठें पड़ जाती हैं या फिर जो चीनी है वो ऐसे ही गलती नहीं है, ऐसे ही दानेदार रह जाती है, जो खाने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो आज हम बहुत ही अलग, बहुत ही आसान तरीके से ये टेस्टी सा हलवा बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। फ्रेंड्स, वीडियो को बिल्कुल स्किप करके ना देखें, नहीं तो जो है हलवा परफेक्ट नहीं बनेगा। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए गैस पर रखा है मैंने एक पैन। पैन अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे ghee. तो यहाँ पे मैं देसी घी का यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैं डेढ़ चम्मच जो है वो देसी घी डाल रही हूँ। आप इसको रिफाइन में भी बना सकते हैं, लेकिन जो परफेक्ट हलवा होता है वो देसी घी में ही बनता है। घी अच्छे से गर्म हो जाए तो अब इसमें हम डालेंगे एक कप चने का बेसन। तो एक कप यहाँ पे मैं चने दाल का बेसन जो है वो मैं यूज़ कर रही हूँ। फ्रेंड्स, बिल्कुल अगर आप हलवा बना रहे हैं तो आप कभी भी मटर का भी यूज़ ना करें, चने दाल का जो बेसन आता है उसका यूज़ करें। बहुत ही परफेक्ट एकदम हंड्रेड परसेंट जो हलवा है वो हमारा बनता है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे गैस की फ्लेम को अभी मैंने लो रखा है। तो जब तक ये भून रहा है उसके साथ ही जो है वो हम वो रेडी कर लें जिससे हमारा परफेक्ट हलवा बनेगा। तो फ्रेंड, इसको लिए इसके लिए जो है वो मैंने गैस पे रखा है एक दूसरा बर्तन और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप चीनी। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार कम या डाल ज़्यादा डाल सकते हैं। और अब इसमें मैंने डाला है डेढ़ कप पानी। तो एक कप बेसन लिया था और मैंने इसमें कितना डाला है पानी, तो डेढ़ कप मैंने पानी डाला। फ्रेंड, इसको अच्छे से उबलने देंगे। ये तो ये देखिए, साथ साथ हलवा जो है उसको भी हम देखते रहेंगे, नहीं तो हमारा जो बेसन है वो जल जाएगा। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और गैस की फ्लेम को मैंने हाई कर दिया है ताकि जो है जल्दी से जो है वो चीनी और पानी जो है वो आपस में घुल जाए। तो केवल हमको उसको घोलना है और कुछ भी नहीं करना है। और ये देखिए, साथ ही साथ जो है वो हम बेसन भी भून रहे हैं। तो ये देखिए, अभी थोड़ी देर में ये बेसन जो है ना बिल्कुल एकदम अलग अलग हो जाएगा। ये देखिए कैसे ये अच्छे से बिल्कुल भुन चुका है, बहुत ही अच्छी इसमें खुशबू भी आ रही है। तो अब इसमें हम जो है देखिए, और जो चीनी है वो भी अच्छे से गल चुकी है। तो मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया है और अब सारा कंसंट्रेशन हमारा जो है हलवे पे होगा। तो ये देखिए, अब इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप उसको डाल सकते थे। यहाँ पे मैंने किशमिश, काजू और बादाम ही केवल यूज़ किया है। आपको जो पसंद हो आप इसमें अखरोट डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो आप इसमें डाल सकते हैं। ये देखिए, तो जो हमारा हलवा है, ये जो हमारा मिक्सचर है वो अच्छे से जो है वो भुन चुका है। ये देखिए, इसका कलर जो है वो भी चेंज हो चुका है, बिल्कुल हल्का सा ये रेड हो चुका है। तो केवल इतना भुनना है और हमने जो ये रेडी किया है घोल उसको हम डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे गैस की फ्लेम को हाई कर दिया है मैंने और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
फ्रेंड्स, इसकी वजह से जो है हमारे हलवे में, आप आटे का भी हलवा बना रहे हैं तो बिल्कुल इसी तरह बनाएं, कभी भी उसमें गुठलियाँ नहीं पड़ती हैं। अक्सर लोगों का होता है कि हमारी जो है वो हलवा हमने बनाया उसमें गांठें पड़ गई हैं या चीनी मेल्ट नहीं हुआ है, तो वो खाने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। चीनी जो है वो दांत के नीचे आता है खाने में, तो बिल्कुल टेस्ट अच्छा नहीं लगता है हलवे का। तो एक बार आप ऐसे बना के देखिए, एकदम परफेक्ट हंड्रेड परसेंट जो अच्छा हलवा होता है ना, बिल्कुल ऐसे बनेगा। जिसको ढंग नहीं आता है हलवा बनाने का, उसका भी हलवा बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो ये देखिए, इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। गैस की फ्लेम को अब मैंने लो कर दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी ये थोड़ा गीला है तो इसको अच्छे से हमको ड्राई होने तक हमको इसको पकाना है। अभी देखिए थोड़ी देर बाद ही जो है ये देखिए कैसे हो गया, इतना ड्राई। तो बिल्कुल ऐसे ही जो है वो, ताकि स्पून से जब हम उठाएं तो बिल्कुल ऐसे आसानी से उठ जाए। तो हमारा जो हलवा है ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और चलिए इसको हम सर्व करते हैं। तो ये देखिए हमारा टेस्टी सा जो besan ka halwa है ये बन के बिल्कुल तैयार है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान रेसिपी है, तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए। अब अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक करें। फ्रेंड्स, अगर घर पे मेहमान आ जाए और बनाने को कुछ भी नहीं है तो आप बेसन से ये टेस्टी सा हलवा बना सकते हैं। फ्रेंड्स, सब आपकी बहुत ही तारीफ़ करेंगे, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान है। इसके आगे सारी मिठाइयाँ जो है वो फीकी पड़ जाएंगी, तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे आज नए हैं या आप मेरी वीडियो आज पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसको दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो फ्रेंड्स, मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो अपलोड करती रहूँगी। Okay, thank you.